हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है रवि चौधरी और ये जो वीडियो है इसमें हम चार्वाक का जो बचा हुआ पार्ट है वो डिस्कस करेंगे, उसका लास्ट पार्ट है ये। तो इससे जो नए हैं, जिन्होंने इसके इस चार्वाक की philosophy के दो पार्ट नहीं देखे हैं, वो पहले उनको देख लें, क्योंकि आज ये सिर्फ थोड़ा सा बचा हुआ है, उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और इससे पहले जिस किसी ने अगर बेसिक्स की वीडियो नहीं देखी है तो वो ज़रूर देख ले, क्योंकि उनके बिना समझना थोड़ा कठिन हो जाता है। ठीक है, <clears throat> तो आगे देखते हैं। जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने मेटाफिजिक्स तक यहाँ तक देख लिया था। ठीक है, इसमें मेन चीज़ क्या थी, इनकी जो एपिस्टेमोलॉजी थी वो हमने देखा था कि केवल किस एक प्रमाण को मानते थे, कौन से को, प्रत्यक्ष या जो डायरेक्ट सेंस एक्सपीरियंस से जो नॉलेज मिलती है उसको ही ये केवल वैलिड नॉलेज मानते हैं। उसके बाद इसी से इनकी मेटाफिजिक्स कैसे निकल के आई थी ये भी हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि मेटाफिजिक्स में गॉड या सोल जो भी ट्रांसेंडेंटल एंटिटीज़ हैं <clears throat> उसको इन्होंने क्या कर दिया था, रिजेक्ट कर दिया था। और क्यों रिजेक्ट किया वो सारा का कुछ हम डिस्कस कर चुके हैं। सोल को एज एन एटर्नल और इमोर्टल सोल ये नहीं मानते हैं, देहात्मवाद, भूत चैतन्यवाद वगैरह जो सारा कुछ हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। अभी जो आज हमें देखना है <clears throat> वो देखना है the ethics of Charvaka. तो चार्वाक इनकी philosophy जो है बेसिकली ज़्यादातर लिखा मिलेगा, it is a philosophy of life rather than ultimate reality. तो जो अल्टीमेट रियलिटी है, कुछ ट्रांसेंडेंटल एंटिटी, गॉड लाइक, इस इस चीज़ों पे इन्होंने इनको पहले ही रिजेक्ट कर दिया। तो इनकी जो philosophy है वो बेसिकली एक ज़िंदगी को जीने का तरीका है। तो उसमें देखते हैं ये आ, किस दिशा में बात करते हैं। ये एक ऐसे फिलोसोफर हैं indian philosophy में जो कि वेस्टर्न फिलोसोफर, जब आप आपने पढ़े होंगे, मैंने भी सारी वीडियो डाल रखी है western philosophy की, तो उसमें बहुत सारे वेस्टर्न फिलोसोफर से ये मिलते हैं। जैसे इनको रेशनलिस्टिक बोला जाता है, रेशनलिस्टिक या बुद्धिवादी जो दार्शनिक होते हैं हिंदी में, तो रेशनलिस्टिक ये मतलब रीजन पे बेस्ड सारी चीज़ों को देखते हैं, रेशनलिस्टिक बोला जाता है इनको। स्केप्टिकल भी इनकी philosophy को बोला जाता है। स्केप्टिकल क्यों? क्योंकि ये जो ट्रांसेंडेंटल एंटिटीज़ हैं उसको लेकर कहीं ना कहीं इनकी philosophy स्केप्टिकल है, ये आउटराइटली उनको रिजेक्ट कर देते हैं। और ये जो इनकी philosophy है, it is not a religious और मिस्टिकल philosophy. कोई रिलीजियस philosophy नहीं है इसमें, भगवान या ऐसा कुछ भी ये इन्होंने नहीं माना है, हर चीज़ को रिजेक्ट कर दिया। जो कुछ भी जिस किसी चीज़ का डायरेक्ट सेंस एक्सपीरियंस नहीं हो रहा है, सब कुछ इन्होंने रिजेक्ट कर दिया। तो ये देख रहे हो इनकी philosophy में एक अच्छी बात, ये सब कुछ जुड़ा हुआ है। इनकी जो मेटाफिजिक्स है वो एपिस्टेमोलॉजी से ही निकलती है और जो ethics है वो भी इन्हीं दोनों पर बेस्ड है।
तो मिस्टिकल नहीं है, ऐसा नहीं है जैसे और जो इंडियन स्कूल ऑफ philosophy पढ़ोगे तो उसमें कि ये है एक ट्रांसेंडेंटल रियलिटी है, अल्टीमेट रियलिटी है, इनएक्सप्रेसिबल और ये सारी चीज़ें, यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है। अब मेन चीज़ आती है objective, the objective of life according to Charvaka, the objective of human life. Human life का क्या ऑब्जेक्टिव है, उद्देश्य क्या है चार्वाक के अकॉर्डिंग। तो एक वर्ड में अगर बात करें तो hedonism. hedonism का मतलब सुखवाद, ठीक है, सुखवाद की इन्होंने philosophy दी है। तो इसमें ये क्या कहते हैं, he says that whatever gives pleasure is ethical. जो कुछ भी प्लेजर देता है वो जिस किसी से भी सुख की आनंद अनुभूति होती है वही क्या है, सही है, और वो करना भी चाहिए, इनके अकॉर्डिंग वही करना चाहिए। और एक चीज़ और बोलते हैं, ये पेन को मिनिमाइज़ करने की बात और करते हैं कि सुख का मतलब ये नहीं है कि केवल सुख ही सुख वाले डायरेक्शन को देखा जाए, उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि पेन को, जो जहाँ कहीं भी दुख दर्द हैं उनको मिनिमाइज़ किया जाए कैसे भी ज़िंदगी में। ये इनकी जो ethics है उसका सेंट्रल थीम यही है। और इसी से अब ये निकल कर आता है, इनका फेमस स्टेटमेंट है, ये पेपर में भी लिख सकते हैं, इसको लिखना ही चाहिए, that eat drink and marry. ये इनकी सलाह होती थी लोगों के लिए कि ये करना चाहिए। बे-, बेसिकली मटेरियलिस्टिक फिलोसोफर है। पहली जो वीडियो थी चार्वाक की, मैंने बताया था कि मटेरियलिस्टिक क्यों है ये, वो बताएंगे आगे। तो वो यही है कि ये matter as a only reality ये मानते हैं। इनके अकॉर्डिंग अल्टीमेटली रियल क्या है, मैटर है, पिछली वीडियो में हमने देखा था। तो मटेरियलिस्ट फिलोसोफर हैं ये, इसी तरह से क्या कहते हैं कि वस्तुवाद को ये बढ़ावा भी देते हैं। एक और चीज़, ही एक्सेप्ट अर्थ एंड काम। अर्थ और काम, इन दोनों को जो indian philosophy, देखो इंडियन स्कूल ऑफ philosophy जब हम पढ़ेंगे और इससे आगे भी जो आएंगे, ज़्यादातर जो इंडियन स्कूल्स हैं वो चार चीज़ों को ऑब्जेक्टिव ऑफ लाइफ के तौर पर मानते हैं, अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष। ठीक है, इन चार वर्ड को तो शायद एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे लगता है आपको पता ही होगा। इसमें ये देखिए तो अर्थ, काम, ये दोनों को तो ये एक्सेप्ट करते हैं चार्वाक के कुछ ना कुछ आजीविका होनी चाहिए, कमाने के लिए कुछ करना चाहिए आदमी को। और एक काम है प्लेजर से आप इसको जोड़ सकते हो कि जो वो सारे काम करने चाहिए जिससे हमको सुख की अनुभूति होती है। Any we should do everything and anything that gives gives us pleasure and minimizes the pain. और ये रिजेक्ट करते हैं किस किस चीज़ को, मोक्ष और धर्म, इनको ये रिजेक्ट करते हैं। मोक्ष को रिजेक्ट करने का मेन रीज़न आपको समझ में आ ही गया होगा। जब ये ये कहते हैं कि यार हेवन अगर बात करें हम कि मोक्ष के बाद कहाँ जाएगा आदमी जो है, तो उसको मान ही नहीं रहे, ट्रांसेंडेंटल एंटिटी को तो वो पहले से ही रिजेक्ट कर दे रहे हैं। तो ये कहते हैं कि आप उस वर्ल्ड के लिए मोक्ष पाने पे लगे हुए हो जिसका अस्तित्व ही साबित नहीं किया जा सकता है, तो किसी दूसरी चीज़ के लिए आप आ, आज जो, जो हमें ये जो जीवन मिला है इसको आप क्यों व्यर्थ कर रहे हो। तो कहते हैं कि इस वर्ल्ड में जितना ज़्यादा सुख भोगना है भोग लो इनके अकॉर्डिंग। और ये लॉ ऑफ कर्म जो है उसको भी रिजेक्ट करते हैं, और इसे भी रिजेक्ट करने का कहीं ना कहीं इनका कारण वही है कि ट्रांसेंडेंटल एंटिटीज़ को ये नहीं मानते। अब ये क्यों मानेंगे कि आज जो काम हम इस जन्म में कर रहे हैं उससे कहीं ना कहीं अगले पे फ़र्क पड़ेगा, फ्रूट्स डिस्ट्रीब्यूट होंगे, फलों कर्म फलों के अकॉर्डिंग हमारी लाइफ होगी, ये इन चीज़ों को नहीं मानते। तो लॉ ऑफ कर्म को भी ये रिजेक्ट कर देते हैं। तो ये थी philosophy चार्वाक की। तो आशा करता हूँ ये ज़रूर समझ में आई होगी आपको। अगर फिर भी कोई चीज़ ऐसी है जो ना समझ में आए तो आप कमेंट करके पूछ लिया करो। और दूसरी चीज़ ये कि philosophy की बहुत सारी वीडियोज़ आ चुकी हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। और भी सब्जेक्ट्स की वीडियो हैं जीएस की, वो आ, कुछ हैं और मैं धीरे-धीरे उनको बढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ। ठीक है, धन्यवाद।